Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
विंटर इज कमिंग। अगर मैं ऐसा बोलता हूं तो आप कहोगे यार अभी तो फरवरी का मंथ है, अभी तो विंटर जा रहा है, आप कह रहे हो कि विंटर इज कमिंग। तो आप में से जितने लोगों ने गेम्स ऑफ थ्रोन की सीरीज देखी होगी वो इस डायलॉग से, इस फ्रेज से रिलेट कर पा रहे होंगे। हमारा ये फ्रेज कहने का इसलिए मतलब है क्योंकि आज के टाइम में जहाँ ठंडियों में, सर्दियों में आप देखते हो 3 से 4 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर अगर फ्लक्चुएट हो जाता है, माइनस में चला जाता है, तो हम लोग को इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है। पर सोचिए एक ऐसा वक्त था जब पूरी की पूरी अर्थ की जो सरफेस है वो 3 से 4 किलोमीटर या शायद उससे भी ज़्यादा थिक एक तरीके से आइस की शीट में पूरी टाइम कवर रहती थी। उस टाइम के बारे में अगर बात करें तो उसको हम कहते हैं हिंदी में हिमयुग और इंग्लिश में अगर आप बात करो तो Ice Age. सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या वो टाइम जो था, Ice Age का जो पीरियड था, वो वापस आ सकता है? क्या वो वापस आ रहा है? Is ice age returning? तो नमस्कार, मैं उत्कर्ष सिंह एंथ्रोपोलॉजी की इस सीरीज में आज बात करने वाला हूं एक टॉपिक पे कि Ice Age किस तरीके से होती है या Ice Age का फिनोमेना हम कैसे समझ सकते हैं और क्या Ice Age के वापस आने के गुंजाइश आपको देखने को मिलती है या नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए लेक्चर पे प्रोसीड करने से पहले एक बार आपको मैं याद दिला दूं, ये जो स्पेसेस हैं सारी की सारी जो पीपीटीज हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ड्यूरिंग द रिकॉर्डेड सेशन और जो भी हम मटेरियल को यूज़ करेंगे लाइव सेशन के टाइम पे, अलग अलग पीडीएफ्स होंगे, स्टडी मटेरियल होगा, वो सारे के सारे आपको इन स्पेसेस में मिल जाएगा। You can also connect with me, will have some fun quizzes, interactive session on that. अपनी क्वेरीज कोई डाउट है किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक से लेके कि आप पोस्ट कर सकते हो। अगर आपकी कोई uh, एक तरीके से आप कह सकते हो विश है कि कोई टॉपिक आपको ना समझ आए वो हम वाईटी की सीरीज में कवर करें, तो आप उसके लिए भी सजेशंस वहाँ पे दे सकते हो। तो these are two platforms, Instagram का पेज और टेलीग्राम का एक चैनल है, दोनों पे नाम सेम है। आप सर्च में आके सेपियंस वर्ल्ड सर्च करोगे तो मिल जाएगा। So we can connect over that space. Okay, अब हम पहुंचते हैं आज के आज के हमारे टॉपिक पे, जो कि है winter is coming, ice age और Ice Age का phenomena, the causes of ice age और क्या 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 आपको वहां पे देखने को मिलता है फिनोमेना और उसकी एक्सप्लेनेशन किस तरीके से की जा सकती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो जो अर्थ का टेम्परेचर है वो पूरे समय आपको देखने को कांस्टेंट नहीं मिलता है, ठीक है। प्लीस्टोसीन की हमने आपको जब जियोलॉजिकल टाइम स्केल की बात समझाई हुई थी, आप अगर पुराने लेक्चर्स में जाओगे, हमने इस जो इवोल्यूशन की सीरीज चल रही थी एक तरीके से, उसके स्टार्ट में ही आपको हमने एक जीटीएस का सबसे फर्स्ट लेक्चर में, ऑल्दो उसमें हमने उसको हिंदू माइथोलॉजी में जो कैलेंडर्स आपको देखने को मिलते हैं उससे एक तरीके से को रिलेट करके दिखाया था कि कैसे टाइम का कॉन्सेप्ट आपको हिंदू माइथोलॉजी के अंदर में देखने को मिलता है, जहां हमने कल्प और बाकी सारे मनवांतर के सब डिविजन्स को देखे थे और अंतराल जो होता है उसमें उसको हमने डिस्कस किया था। और दूसरे साइड पे उसी के एक लेफ्ट हैंड साइड पे हम side by side simultaneously discuss करते हुए जा रहे थे कि जीटीएस के अंदर क्या क्या चीजें आपको देखने को मिलती है, यानी जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर क्या देखने को मिलती है। तो हमने बताया था कि उसमें आपका जो क्वाटर्नरी पीरियड है या फिर रीसेंट पीरियड है, ठीक है, क्वाटर्नरी पीरियड के अंदर में आपको देखने को मिलते हैं दो अलग फेजेस जिसको आप कहते हो या फिर दो इपॉक कह सकते हो। एक आपकी प्लीस्टोसीन है और दूसरी आपकी रीसेंट इपॉक जो अभी चल रही है वो है होलोसीन। तो उसमें से भी अगर आप प्लीस्टोसीन की बात करो तो वो ऐसा पीरियड था जब एक्सटेंसिव आइस फॉर्मेशन हो रहा था, आइस एजेस आ रही थी, एक्सटेंडेड पीरियड होता था कि यहाँ पे पूरा का पूरा जो अर्थ का सरफेस होता था आइस से कवर होता था। आप जाके देखोगे अर्थ के वेरियस कॉन्टिनेंट्स में, अलग अलग रीजन्स में, तो रे आपको स्नोफॉल आपको देखने को मिल रही है, पूरा का पूरा आइस की शीट का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, ग्लेशियर्स है पूरी तरीके से इंटेंसिफाइड फॉर्म में। अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में जाते हो आप तो एक साइमल्टेनियसली दूसरा फिनोमेना वहां चल रहा होता है। ये जो आइस का फॉर्मेशन का फिनोमेना है इसको आप कहते हो ग्लेशिएशन। दूसरी तरफ अफ्रीका जैसे ट्रॉपिकल जो रीजन है वहां पे आपको देखने को मिल रहा है कि वो फ्लूवियल पीरियड वहां पे चल रहा है, जहां पे एक्सटेंसिव रेनफॉल आपको होते हुए दिख रही है। तो ये दोनों चीज एक साथ चल रही होती है, जहां पे आधी धरती आपको देखने को मिलती है, आधी से ज्यादा धरती आपको देखने को मिलती है कि आइस की शीट में पूरी तरीके से बंधी हुई है। उसके बाद ये चीज कब चेंज होती है, जब आपका होलोसीन का एपॉक या फिर होलोसीन का जो हम कह रहे हैं कि पीरियड जब शुरू होता है, उस समय चीज आपको चेंज होते हुए दिखती है, जो कि अराउंड 11,000 ईयर्स अगो हमारा शुरू होता है। हमको जियोलॉजिकल टाइम स्केल अगर हम स्टडी करते हैं अंडर द क्वाटरनरी पीरियड के अंदर, अगर उसकी हम बात करते हैं तो, तो अर्थ की जो सरफेस है ये आपको देखने को मिल रहा है कि वार्म जो मिलती है इसको, है ना, वार्मथ कहाँ से मिली है, सोर्स क्या है, सूर्य देवता, द सन गॉड. वहां से आपको देखने को मिल रहा है कि जो इंसिडेंट सोलर रेडिएशन है, जो सोलर राइट लाइट आ रही है आपको, जो अर्थ की सरफेस को वार्म कर रही है, वो एक तरीके से आपको यहाँ पे कांस्टेंट देखने को नहीं मिलती है। वो रेडिएशन जो है उसमें डिफरेंशिएशन होता है। आइस एज के समय कहोगे तो ये जो इंसिडेंट रेडिएशन है या फिर सोलर लाइट या फिर हीट, आप सिंपल टर्म्स में अगर बात करो, हम ज्यादा कॉम्प्लेक्स में नहीं जाएंगे उसको क्योंकि हम जियोलॉजी के सेंस में नहीं पढ़ रहे हैं, एक सिंपल फिनोमेना अंडर एंथ्रोपोलॉजी के अंदर में इसको बहुत ही लेमन टर्म्स में समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए कई सारी टेक्निकलिटीज जो है हमने इसमें से रिमूव की है ताकि एक जर्नल जो कोई अगर ऑडियंस हो उसको भी ये चीज़ क्लियरली समझ में आ सके। तो जब आप बात करते हो कि ये सन की रेज आ रही है, है ना, या सन की लाइट आ रही है, उसकी वजह से धरती का तापमान जो है आपको इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से एक वार्मथ मेंटेन हो रही है, जो हीट है वो आपको देखने को मिल रही है। अब आइस एज के समय पे क्या था कि आइस एज के समय में तो बहुत लो था टेम्परेचर, आपको पूरी पूरी बर्फ की चादर बिछी हुई दिख रही है, तो जाहिर सी बात है कि ये जो लाइट की इंटेंसिटी है, जो हीट आ रही है, सन की जो हीट आ रही है, वो बहुत कम आपको देखने को मिलती होगी, ठीक है। और आपको जब ये कम देखने को मिल रही है तो इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे अलग अलग कारण हो सकते हैं, जो कि हमें कौन समझाता है, ये पहले हमको समझ में नहीं आता कि इसके पीछे रीजन क्या हो सकते हैं। बहुत सारे लोग ने समझने की कोशिश की कि यार इतना तो हमको समझ में आ रहा है कि आइस एज के समय इंसिडेंट जो हीट है या इंसिडेंट लाइट है वो बहुत आपको कम देखने को मिल रही है, लेकिन उसका रीजन क्या हो सकता है कि ये कम आ रही है, ये बात आपको 1910 में समझ में आती है और उसको समझाने वाला कोई और नहीं, आपको यहाँ पे नाम उनका दिख रहा है मिल्यूटिन मिलानकोविच, ठीक है। ये आपको साइबेरियन एक जियोफिजिसिस्ट इनको कह सकते हो, ठीक है, या जियोलॉजिस्ट भी कह के समझ सकते हो आप इनको, भूगर्भ शास्त्री जिसको हिंदी में अगर आप टर्म यूज करना चाहें तो, इफ I am correct, तो आप देख सकते हो इन्होंने ये फिनोमेना को समझाया कि क्या क्या कॉजेज हैं इस आइस एज के होने के, और अर्थ की रिलेटिव मूवमेंट सन के से वो करके बताते हैं कि सन के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखोगे अर्थ की रिलेटिव मूवमेंट जो है उसके अगर आप उसको समझने की कोशिश करते हो, उसको देखते हो, स्टडी करते हो, तो आपको ये जो साइकिल्स हैं एक साइक्लिक फॉर्म में आप ये समझोगे मूवमेंट को, तीन अलग जॉनराज में उन्होंने उसको बांटा, तीन अलग कैटेगरीज में बांटा, और उसके थ्रू वो आइस एज या फिर जो हिम युग का जो आपका पीरियड है, पूरा टाइम स्पैन था, उसको समझाने की कोशिश करते हैं। ये आपको अलग अलग फेजेस आपको देखने को मिल रहे हैं जिनको नेक्स्ट स्लाइड पे हम समझेंगे। <clears throat> डिटेल में। यहाँ पे तीन ये जो आपको देखने को मिल रहा है A B C, I think यहाँ पे जूम्ड इनफ नहीं होगा आपकी स्क्रीन पे, ये जो तीन आपको टर्म्स देखने को मिल रहे हैं, एक्सेंट्रिसिटी, ओब्लिक्विटी और प्रिसिजन आपकी बात करते हो। तो ये तीन चीज़ है जिसकी इन्होंने बात कही कि ये सारे चीज़ों की वजह से आपका क्या हो रहा है कि जो आपका इफेक्ट ऑफ चेंजेस है अर्थ की मूवमेंट पे, वो क्लाइमेट पे क्या असर डाल रहा है। तो इन्हीं चीज़ों की वजह से अर्थ की मूवमेंट जो है उन्होंने इन तीन कैटेगरीज के अंदर में बांटी, एक्सियल मूवमेंट, रोटेटरी मूवमेंट और डिस्टेंस उसका क्या है सन से, वो सारे के बेसिस पे आप देख रहे हो। एक्सेंट्रिसिटी की आप बात करते हो, नेक्स्ट स्लाइड अभी हम खोलेंगे तो डिटेल में थोड़ा बिगर पिक्चर में देखेंगे। तो अर्थ की जो ऑर्बिट की आप बात करते हो पूरी तरीके से सर्कुलर नहीं है, ठीक है। एक तरीके से आपको देखने को मिल रहा है कि इलेक्ट्रिकल एलिप्टिकल आपको देखने को मिलता है, उसका शेप यहाँ पे लिखा हुआ है। I think it's not zoomed enough for you to see this on the screen right now. In the next slide maybe it is visible enough. तो आप देख रहे हो कि जब वो रोटेट कर रहा है तो डिस्टेंस उसका मायने रखता है, ठीक है। डिस्टेंस कम होगा तो इंसिडेंट, जाहिर सी बात है, लाइट जो आएगी, जो वार्मथ होगी, सन की हीट होगी, वो ज्यादा रिसीव होगी, है ना। स्नो फॉर्मेशन के चांसेस कम होंगे क्योंकि हीट ज्यादा आ रही है आपको। लेकिन अगर वो डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, वो दूर रहेगा, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगा कि आपको कोल्डर क्लाइमेट ज्यादा होने के चांसेस आपको देखने को मिलेगा, आइस फॉर्मेशन ज्यादा लाइकलीहुड में आपका आ जाएगा। और यही होता है क्योंकि ये डिस्टेंस जो है वो फिक्स नहीं है। एक लाख साल की साइकिल्स में बात की है ना, इस जो, जो फिनोमेना को समझा रहे हैं मिलानकोविच, उसको ये साइक्लिक टर्म में समझा रहे हैं, इसीलिए सारी की सारी चीज को आप क्या कहते हैं, Milanekowitch Cycle कहते हैं, जिसमें इन्होंने अलग अलग स्टेजेस में पूरी के पूरी आपका अर्थ की रिलेटिव मूवमेंट को समझाया और उसका इफेक्ट किस तरीके से क्लाइमेट पे पड़ रहा है, इस चीज को उन्होंने बहुत ल्यूसिड वे में बताया है एक साइक्लिकल फॉर्म में, इन तीन हेडिंग्स के अंदर या इन तीन कैटेगरीज के अंदर। तो आपको वो बता रहे हैं कि एक्सेंट्रिसिटी की जो साइकिल है वो अराउंड वन लाख ईयर, 0.1 मिलियन ईयर आप कह सकते हो, उतनी आ, में चेंज होती रहती है। यानी कि जो ऑर्बिट है उसके अराउंड आपका जो अर्थ है रोटेट कर रही है, वो डिक्रीज और इंक्रीज होता रहता है, एक लाख साल की उसकी साइकिल है, उसी के टाइम फ्रेम में आपको देखने को मिलता है। तो जाहिर सी बात है जिस टाइम फ्रेम में वो क्लोजर आएगा, जिस टाइम फ्रेम में वो क्लोज होगा, उस टाइम फ्रेम में आपको एक्सट्रीम हीट देखने को मिल सकती है। जितना पास उतनी ज़्यादा गर्मी या वार्मथ आपको देखने को मिलेगी, और जितना ज़्यादा वो फार्देस्ट होगा, जितना ज़्यादा दूर होगा, डिस्टेंस मेंटेन होगा, उतना आपको देखने को मिलेगा कि जो क्लाइमेट है वो कोल्डर है। दूसरी आप बात करते हो तो ये जो एक्सिस है, आप अर्थ का एक्सिस देखते हो स्ट्रेट नहीं है। अगर आप एक टॉप से समझते हो, लट्टू के लट्टू को देखते हो तो उसकी तरह उसका जो एक्सिस है वो सीधे नहीं है, ठीक है, एक टिल्टेड पोजीशन में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट स्लाइड पे शायद थोड़ा जूम होगा। इस टिल्ट के कारण क्या होता है, हाँ हम नेक्स्ट स्लाइड ही पे आपको जाके समझाते हैं तो ज़्यादा आपको मेरे ख्याल से बेहतर तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे आप डायग्राम देख लो, ये इंसान है, इन्हीं का नाम है मिलिटिन, जो मिलानकोविच है, साइबेरियन जियोफिजिसिस्ट हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे आपको जाते हैं ताकि बेहतर तरीके से आपको समझ में आ जाए। तो ये आप बात कर रहे हो, ये देखिए जो एक्सिस है, सेंट्रल पॉइंट जो है वो टिल्टेड है, ठीक है। प्रेजेंट टाइम में आप देखते हो तो ये 24.5 डिग्री सेल्सियस टिल्टेड है।
अब अगर मान लीजिए, वैसे तो ये भी अर्थ का डायग्राम है, अगर मान लीजिए कि ये सन था, ठीक है, और अर्थ का ये साइड टिल्टेड है, तो जो साइड उसकी तरफ टिल्टेड है, जिसके तरफ अब उसका एक्सपोजर ज्यादा है सन के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप अर्थ की बात करते हो, तो जाहिर सी बात है वहां पे ज्यादा हीट रिसीव होगी, वो ज्यादा वार्मर होगा। और जो अपोजिट आपको देखने को मिल रहा है, जो टिल्टेड आउट, उससे थोड़ा एक्सपोजर उसको कम मिल रहा है, वो अवे है इन, इन रिलेटिव टर्म्स अगर आप बात करते हो, तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि जो आपकी सनलाइट है या सोलर रेडिएशन जो है वो आपको कम देखने को मिलेगी, कम रिसीव हो रही है, तो वहां पे जाहिर सी बात है कोल्डर क्लाइमेट का फिनोमेना देखने को मिलेगा। जो सीजनल एक्सट्रीम या सीजनल वेरिएशन आपको देखने को मिलता है नॉर्दर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में, वो आपको इन्हीं सारे फिनोमेना की वजह से, इस फिनोमेना जो आपकी टिल्टिंग है जिसको आप ओब्लिक्विटी कह रहे हो, उसको एक्सेंट्रिसिटी कह रहे थे आप, जो आप अर्थ का रेडियस आप बात कर रहे हो, ऑर्बिट की बात कर रहे हो, डिस्टेंस की बात कर रहे हो सन और अर्थ के बीच में, उसको एक्सेंट्रिसिटी के आप कॉन्सेप्ट में समझते हो। इसको जब आप टिल्टनेस को समझ रहे हो, एक्सेस को, उसको आप जिसके कैटेगरी के अंदर समझ रहे हो, उसको इन्होंने क्या किया मिलानकोविच ने, ओब्लिक्विटी, ठीक है। और उन्होंने बताया कि प्रेजेंट टाइम में तो भैया ये चौबीस दशमलव पांच, twenty four point five degree Celsius पे टिल्टेड है, ठीक है, लेकिन ये हमेशा 24.5 डिग्रीज पे टिल्टेड है, सॉरी, लेकिन ये हमेशा से ऐसा नहीं रहा है। इसको इन्होंने दो एक्सट्रीम्स के बीच में बांटा, जो 21 से लेकर 24 तक आपको देखने को मिलता है। <clears throat> एक्चुअली ये 24.5 तक भी नहीं है, इसका एक्चुअल टिल्टनेस की अगर आप बात करते हो, let me show you on the diagram. <clears throat> ये आपकी एक्सेंट्रिसिटी का डायग्राम है एंड दिस इज ऑब्लिक्विटी, ठीक है। ये 22.1 से लेकर 24.5 डिग्री तक आपको इसकी टिल्टनेस देखने को मिलती है। प्रेजेंट में अगर आप इसकी टिल्टनेस की बात करते हो तो ये देखो आप यहाँ पे ओब्लिक्विटी है 23.5, जो मैंने अभी बोला 24.5 उसको भूल जाइए, 23.5 इसकी प्रेजेंट अगर आप बात करते हो तो इसका एक्सेस टिल्टेड है, लेकिन ये प्रेजेंट सिनेरियो जो है वो एक मॉडरेट कह सकते हो, बीच में है। इसके एक्सट्रीम्स क्या है, 22.1 डिग्री से लेकर 24.5 डिग्री तक, इसके बीच में इसका जो टिल्ट है वो वेरी करता रहता है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि इसकी जो साइकिल है, लास्ट आपने बात की एक्सेंट्रिसिटी की, उसकी साइकिल कितनी लॉन्ग है, एक लाख साल, यानी कि एक लाख साल पे वो एक तरीके से रिवर्स करता होगा, चेंज करता होगा। यहाँ पे जो साइकिल है वो 41,000 ईयर्स की है, उससे छोटी है साइकिल, यानी टिल्ट जो है 22 से 24.5 के बीच में शिफ्ट होता रहता है in a cycle of around 41,000 years. यहाँ पे आपको देखने को क्या मिल रहा है विद रिस्पेक्ट टू, यहाँ पे over the last million years it has been varied between, इन दोनों के बीच में ये वेरी करती है। और यहाँ पे देख रहे हो अर्थ का orbit, the greatest the earth axial tilt angle the more extreme our seasons are. जितना ज्यादा आपको टिल्ट देखने को मिलेगा, एंगल जितना ज्यादा उसमें फॉर्म हो रहा है, उतना ज्यादा आपको देखने को मिलेगा कि सीजन्स एक्सट्रीम होंगे। और वाइस वर्सा, इसको अपोजिट कर दो, कम होगा तो जाहिर सी बात है सीजनल एक्सट्रीम्स जो है वो आपको कम देखने को मिलेंगे। तो ये फिनोमेना इस वे में ऑपरेट करता है अगर आप बात करते हो सीजनल चेंज की या सीजनल चेंज के पैटर्न की, according to whom, according to Milankovitch cycle. Next जो तीसरी बात करते हो आप, इसका एक बार डायग्राम भी अभी हम देख के बताएंगे। एक यहाँ पे नासा द्वारा क्रेडिट दे देते हैं क्योंकि जिनका आप वीडियो यूज करो तो ऑफकोर्स उनको हमेशा क्रेडिट देना चाहिए। तो नासा के द्वारा एक एनिमेटेड वो है यहाँ पे वीडियो अटैच इस पीपीटी में, जो लास्ट फेज में हम देखेंगे किस तरीके से आप अलग अलग मूवमेंट को समझ सकते हो जो Milanekowitch Cycle बताना चाहती है। तो एक्सेंट्रिसिटी की आपको बात समझ में आई होगी, डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ओब्लिक्यूटी की आपको समझ में आई होगी, टिल्टेड है, जो साइड को ज्यादा एक्सपोजर मिल रहा है वो वार्मथ, उसके वार्म है ज्यादा, और जहां पे कम एक्सपोजर मिल रहा है वो जाहिर सी बात है वो क्या होगी, वो कोल्डर आप, आपको वहां पे क्लाइमेट देखने को मिलेगा, फ्लक्चुएशन आपको जो है कोल्ड एक्सट्रीम्स फॉर्म होते हुए देखने को मिलेंगे। तीसरा और लास्ट जो है उसको प्रिसिशन कहते हैं। तो प्रिसिशन की अगर आप बात करते हो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वोबल, आप जैसे लट्टू को देखते हो, ठीक है, अगर टॉप को लट्टू को आप कस के घुमा दो, पहले तो वो एक्सिस पे एकदम सीधे घूमता रहता है, पर जैसे जैसे वो आ, मतलब उसकी जो रोटेशन है वो खत्म होने वाली होगी, वो जो जितनी आपने फोर्स अप्लाई की तो उतनी देर तक वो घूमता रहा, फिर जब रोटेशन उसकी खत्म होने वाली होगी तो आपको देखने को वो सीधे सीधे नहीं घूम रहा है, वो बहुत ज्यादा एक्सट्रीम पे इस तरीके से घूमने लगता है, उसको वोबल इफेक्ट कहते हैं आप। उसी तरीके से अर्थ की मूवमेंट भी होती है, अर्थ भी जो है वो अपने एक्सिस पे एक वोबल इफेक्ट के थ्रू कर रही है, जो कि क्यों हो रहा है, यूजुअली आपका टाइडल फोर्सेस जो है उसके कारण आपको वोबल इफेक्ट देखने को मिलता है। उस कारण से भी आपका क्या होता है कि अर्थ जब अपना ये वोबल इफेक्ट दिखा रहा होता है, उस वजह से आपको देखने को मिलता है कि एक तरीके से सीजनल वेरिएशन या फिर टेम्परेचर के वेरिएशन आ रहे हैं। जब जिस साइड एक्सपोजर ज्यादा होगा उस साइड अगर इसका मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, रोटेटरी मूवमेंट जो वोबल इफेक्ट है, तो जाहिर सी बात है उस समय आपको थोड़ा हायर सन का रेडिएशन आपको रिसीव होगा और क्लाइमेट कैसा होगा या फिर उस समय एनवायरनमेंट कैसा होगा, वार्मर होगा, ठीक है, कंपैरेटिव कंपैरेटिव टू जहां पे लेस एक्सपोजर आपका हो रहा है उस समय आपको देखने को मिलेगा कि वो कोल्डर क्लाइमेट की तरफ शिफ्ट कर रहा है चेंजेस। इसकी साइकिल है comparative to all the others, ये सबसे छोटी है। इसको कई जगहों पे आपको सोर्सेज में लिखा रहता है 26, अब कोई इतना डिटेल में नहीं जाता है, आपको याद रहे इसलिए इसको एक सिंपल से टर्म्स में सिंपलर फॉर्म में कह दिया जाता है कि twenty six thousand year twenty six thousand years, लेकिन अगर आप पूरा देखते हो तो ये twenty five thousand seven seventy one point five years की साइकिल होती है। इन तीनों साइकिल में सबसे छोटी है। यहाँ पे आपने एक लाख साल की साइकिल देखी, फिर फोर्टी वन थाउजेंड ईयर्स की साइकिल देखी, और ये जो है अराउंड ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड ईयर्स पे ही खत्म हो जाती है। ये सारे तीनों एक साथ हमने यहाँ पे डायग्राम के फॉर्म में आप देख सकते हो। एक्सेंट्रिसिटी की बात कर रहे हो तो ये सर्कुलर ना होकर के ये सन है, आपको शायद इसमें दिख रहा हो सबसे बीच में जो आपको यहाँ पे मार्क दिख रहा है, और ये अर्थ की उसके रिलेटिव पोजीशन है। एक लाख टाइम का स्पैन है जिसमें वो आपका डिस्टेंस कम और बढ़ रहा है, ज्यादा हो रहा है, ठीक है, कॉन्स्टेंट नहीं है। और जब वो कम होगा तो जाहिर सी बात है आपको देखने को मिलेगा कि कोल्डर क्लाइमेट आपको देखने को मिलेगा। और जब ये जितना इलेप्टिकल होगा यानी दूर जाएगा, सर्कुलर होगा तो पास आया, पास आया तो वार्मर हुआ। जब वो इलेप्टिकल आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो आपको देखने को मिलेगा कि क्लाइमेट आपका कोल्डर होता है क्योंकि डिस्टेंस बढ़ गई। सेम ये दोनों कॉन्सेप्ट हैं जो आपके एक्सट्रीम्स हैं टिल्ट का, और दूसरा आपका जो प्रिसिशन है यानी कि उसकी जो एक्सियल मूवमेंट है, वोबल इफेक्ट जो आपके हमने बात की, जिसको यहाँ पे देखिए समराइज करके एक सिंपलर फॉर्म में ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड ईयर्स के आसपास का लिया गया है। <clears throat> ये आप देख सकते हो एक्सियल प्रिसिशन, जो वोबल इफेक्ट हमने लास्ट में बताया प्रिसिशन के अंदर में, उसको आप चाहो तो इस स्लाइड से बेहतर समझ सकते हो। इस तरीके से आपका ये देखिए अर्थ घूम रहा है तो जो साइड पे सन के थ्रू रिलेटिव उसका आप कहोगे कि नियरनेस है, है ना, आपको ज़्यादा उसके थ्रू एफिनिटी देखने को मिलती है, ज़्यादा पास देखने को मिलता है, वो साइड उस समय आपको ज़्यादा वार्म देखने को मिलेगी, और जो उससे अवे होगी, जो डायरेक्शन उससे अवे होगी, जो पार्ट उससे अवे होगा, वहां पे आपको देखने को मिलेगा कि ये चीज़ ज़्यादा कोल्डर फिनोमेना आपको देखने को मिल रहा है। एक्सेंट्रिसिटी वाली बात की हमने, वो आप इस स्लाइड से समझ सकते हो, यहाँ पे इस वीडियो के इफेक्ट से आप समझ सकते हो। ये देखिए ये घूम रहा है और ये एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है, ऑर्बिटल एक्सपेंशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये वापस से कम हुआ, ऑल्दो ये बहुत ज्यादा यहाँ पे लिखा भी हुआ है क्रेडिट में कि एक्सेंट्रिसिटी को एग्जैजरेट करके दिखाया गया है ताकि आपको बेहतर ढंग से समझ में आए। इतना नहीं होता है, इससे बहुत कम होता है और इससे बहुत स्लोली होता है, लेकिन फिर भी नेक्स्ट आपको फिर प्ले करके दिखाएंगे। देखिए आप जैसे जैसे बढ़ेगा, जाहिर सी बात है डिस्टेंस आपका ज्यादा होता जाएगा, डिस्टेंस भी आपका ज्यादा होगा। डिस्टेंस कम हुआ तो ज्यादा सोलर रेडिएशन आई, उससे क्लाइमेट जो है वार्मर हुआ, डिस्टेंस ज्यादा हुई तो उससे अपोजिट फिनोमेना यानी कोल्डर क्लाइमेट आपको देखने को मिलेगा। लास्ट आपका ओब्लिक्विटी यानी कि टिल्ट की बात है, तो आप देख रहे हो कि किस तरीके से ये टिल्टेड है, ठीक है। 22.1 से 24.5 ये एक्सट्रीम है, करंट की हमने बात की 23.5 पे, यानी कि बीच में, इसीलिए आपको अभी देखने को मिल रहा है कि जो क्लाइमेट है हमारे यहाँ नॉर्मल है, एक मॉडरेट वे में चल रहा है, ना एक्सट्रीम आपको हॉटनेस देखने को मिल रही है, ना एक्सट्रीम कोल्ड आपको देखने को मिल रहा है। ये देखिए इसको भी हम प्ले करके दिखा सकते हैं, ये आपको एक्सियल मूवमेंट उसका एक्सिस जो है वो टिल्टेड दिखा रही है, ठीक है। ये देखिए ये एकदम सीधी अगर एक्सिस होती है और ये लेकिन टिल्टेड है, इसलिए आपको ये एक ओब्लिक फॉर्म में देखने को मिल रही है। तो इससे आप क्या समझते हो, इससे इन तीनों चीज से आपका क्या होता है? अब ये सारी चीजें जो एक तरीके से अब होंगी, सारा फिनोमेना जब हो रहा है, आप देख रहे हो डिस्टेंस कम हुई, ठीक है, टिल्टनेस में अगर आप अवे देखते हो, इन सारे फिनोमेना के कारण, रिलेटिव मूवमेंट के कारण, अर्थ की पोजीशनिंग के कारण, उसकी ऑर्बिटल पोजीशनिंग के कारण एक तरीके से कोल्डर क्लाइमेट आना लाजमी था आइस एज में। इस तरीके से वो सारी चीजें वर्क कर रही थी जो अभी हमने बताया। उससे क्या हुआ, आइस का फॉर्मेशन हुआ। अब यहां पे एक इंटरेस्टिंग फॉर्म है, आइस का फॉर्मेशन हुआ, हो सकता है लाइट आती फिर आइस पिघल जाती, आइस हट जाती, आइस खत्म हो जाती, पर ऐसा हुआ नहीं। आइस होने से और आइस बन रही है, है ना। आप कहते हो जहर को जहर काटता है, तो सेम चीज वही फिनोमेना आप यहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हो कि आइस और आइस को बना रही है। वो कैसे बना रही है कि अर्थ की सरफेस जब नेचुरल वेजिटेशन कवर से कवर होती है, ठीक है, ग्रासेस है, सॉइल है, ये सारी चीजें, उस समय अगर इंसिडेंट सोलर लाइट आती है तो पूरी तरीके से ग्राउंड में एब्जॉर्ब होती है और एब्जॉर्ब होती रहती है, एक फिनोमेना के तौर पर वो चलता रहता है, कंटिन्यूअस साइकिल चलती रहती है, और वो लाइट आपकी एब्जॉर्ब होती रहेगी तो उससे एक तरीके से ये फिनोमेना होता है कि जो पूरा सरफेस है वो आपका लगातार तौर से वार्मर रहेगा, ठीक है, वार्मथ बनी रहेगी। पर अगर आइस ने उसको कवर कर लिया है, जो कि आपको कब देखने को मिल रहा है, प्लीस्टोसीन में जब आइसेजेस हो रही है, तो जाहिर सी बात हमने कहा कि तीन तीन चार चार किलोमीटर की आइस की कवरिंग है, उस कवरिंग पे जब सोलर लाइट आती है तो वो आइस की जो पूरी शीट होती है, अगर आप इसको यहाँ पे देखो, ये ब्लू वाला जो पूरा एरिया है ये आइस की शीट है, इस पे ये व्हाइट वाली जो इंसिडेंट सोलर रेडिएशन या सनलाइट आ रही है, ये फॉल करके ये जो आइस की कवरिंग है वो एक मिरर की तरह एक्ट करेगी, है ना। मिरर का हमको पता है वो रिफ्लेक्ट करेगा, तो उसने लाइट को रिफ्लेक्ट किया। व्हाइट सरफेस है, आइस की एक शीट है जो मिरर की तरह एक्ट की, इंसिडेंट सोलर रेडिएशन को या फिर लाइट को उसने वापस से रिफ्लेक्ट बैक कर दिया। तो जाहिर सी बात है जब रिफ्लेक्ट बैक कर दिया तो एक तरीके से वो गर्मी बनी नहीं रह पाएगी। इस वजह से जो कोल्डर क्लाइमेट है वो बहुत लंबे समय तक चलता रहा। वरना क्या होता कि अगर ये फिनोमेना नहीं हो रहा होता तो आइसेज आती, शॉर्टर टेन्योर के लिए आती, फिर हट जाती, ठीक है। आपको देखने को मिलता है कि ये जो फिनोम ये जो साइकिल है इतनी समय तक नहीं चल रही होती, जबकि हम क्या देख रहे हैं कि 2.6 मिलियन ईयर अगो से 26 आपको देखने को मिल रहा है लाख साल के टाइम फ्रेम आप लेते हो, तब से ये कब तक चलता रहा, अराउंड 11,000 ईयर्स अगो, तो यानी कि होलोसीन के आने तक। इतना लंबा टाइम इफेक्ट वो इस फिनोमेना के कारण आपको देखने को मिलता है। So this was all about ice age, किस तरीके से अलग अलग टाइम फ्रेम में अलग अलग अर्थ की मूवमेंट Milanekowitch Cycle हमको समझाती है। और हाँ, अब जो लास्ट लाजमी सवाल है, क्या आइस एज वापस से आ सकती है? साइंटिस्ट की इस पर बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिफाइड राय है। पहले जो Milanekowitch Cycle से एक तरीके से बहुत ज़्यादा एग्री करते हैं, वो कहते हैं कि ऑफकोर्स जब कंडीशन वापस से प्रिवेल कर रही होगी इस तरह की जो हमने तीनों मूवमेंट देखी, जब वो फेवर में होगी आइस एज के आने के तो आइस एज आएगी। अभी हमने देखा कि टिल्टनेस कितनी है, 23.5 है, ठीक है। वो एक्सट्रीम पे जब जाएगी, है ना, जो एक्सट्रीम कोल्डनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है उस एक्सट्रीम पे जाएगी तो आपको देखने को मिलेगा कि आइस एज आना थोड़ा आ, एक तरीके से लाजमी होगा। दूसरी चीज उसी के साथ अगर उसी टाइम फ्रेम में जो ऑर्बिट का डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है, सनलाइट आपको कम रिसीव हो रही है तो भी आपको होगा। Same goes with the wobble effect. तो Milanekowitch Cycle एक तरीके से हमको एक्सप्लेन कर रही है कि हाँ आइस एज वापस से आ सकती है इन इन कंडीशन, इन इन अर्थ की relative movement from this sun के कारण, ऐसी पोजीशनिंग होगी तो आ सकती है। इन कई सारी रिसेंट रिसर्चेस की अगर आप बात करो तो इस फैक्ट से वो डिनाई करती हैं और इसको Milanekowitch Cycle का जो असर्शन है उसको मानने से एक तरीके से डिनाई कर रही है, उसको इनकार कर रही है, उसको मानने से उनका मानना है कि नहीं आइस एज नहीं आने वाली है। तो आइस एज को आइस एज पे छोड़ देते हैं, आइस एज आए चाहे ना आए, हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में जरूर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ इन दी इवोल्यूशनरी सीरीज वापस से आएंगे। Till then, you can subscribe to these spaces for the PDF and other study material and interaction and quizzes. Till then, thank you and have a very nice day.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।